तो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि अगर कोई कैपिटल एल लंबाई की तांबे की छड़ एक समान चुंबकीय क्षेत्र B या कहो B तीव्रता वाले एक समान चुंबकीय क्षेत्र में अपने एक सिरे के परितः कोणीय वेग ओमेगा से घुमाई जा रही है या कहो घूम रही है, ज्यादा बेहतर यही रहेगा कहो घुमाई जा रही है, तब उसके सिरों के मध्य उत्पन्न विद्युत वाहक बल की गणना। तो बच्चा छड़ के सिरे पर विद्युत वाहक बल की गणना करेंगे और वो विद्युत वाहक बल कितना होगा, E बराबर एक बटा दो ओमेगा बी एल स्क्वायर, ऐसा हमें प्रूफ करना है। ये पेपर में पूछा जाता है और बच्चा इस पर न्यूमेरिकल जो है वो बेस्ड रहते हैं, वो भी एक आधे आ जाते हैं। तो क्या हेडिंग लगा रखी है, यही हमने हेडिंग लगा रखी है कि कैपिटल एल लंबाई की बच्चा क्या है, अपने पास कोई एक तांबे की छड़ है जो कि B तीव्रता के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में किस वेग से, ओमेगा कोणीय वेग या यूं कहो कि कोणीय वेग ओमेगा से अपने एक सिरे के परितः क्या कर रही है, घूर्णन कर रही है। अपने को सिद्ध करना है कि छड़ के सिरों पर प्रेरित विद्युत वाहक बल जो होता है वो E बराबर एक बटा दो ओमेगा बी एल स्क्वायर होता है। तो जैसा कि आप डियर देख रहे हैं, ये ओ पी, ओ पी क्या है, एक कैपिटल एल लंबाई की छड़ है जो कि किसकी बनी है, तांबे की बनी है। ये कहां एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में क्या कर रही है, घुमाई जा रही है। किसी क्षण आप देख सकते हैं जो क्षण की स्थिति थी वो कहां थी, बिंदु P पर थी। कहां, बिंदु P पर। इस प्रकार हम ये भी कह सकते हैं OP पर थी। और कुछ समय बाद वो बच्चा समयांतराल है कितना, वो डेल्टा टी समयांतराल, हमने कहा डेल्टा टी या यूं कहो dt समयांतराल ले लो। समयांतराल dt के बाद बच्चा कहां, बिंदु Q पर पहुंच जाती है। तो इस समय आप इसकी स्थिति देख रहे हैं क्या बन गई, OQ बन गई। तो देखिए लैंग्वेज में हमने वही लिख रखा है, क्या डियर लिखा है कि माना कि एक क्षण जिसकी लंबाई डियर क्या है, कैपिटल एल। तो आप देख रहे हैं अभी हमने आपसे कहा था कि कोई क्षण है या एक क्षण जिसकी लंबाई क्या है, कैपिटल एल, अपने कौन से एक सिरे, ये देखिए इस छड़ के दो सिरे होंगे, यहां पर अगर देखें तो एक ओ है और दूसरा सिरा पी है, लेकिन छड़ अपने कौन से एक सिरे के पर डियर ऐसे जैसे मार्कर है ये ऐसे रोटेट कराई जा रही है, एक हम कह सकते हैं इसका फिक्स है। तो अपने एक सिरे ओ के परितः एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत तल में क्या कर रही है, घूर्णन कर रही है, तथा इसका ओ के परितः जो कोणीय वेग है डियर वो कितना है, ओ के परितः कोणीय वेग ओमेगा है, यानी कि कोणीय वेग ओमेगा से ये घूम रही है। अब डियर हम कहेंगे कि हमने मान लिया कि माना घूमती हुई छड़ किसी क्षण, हमने कहा था कहां है बच्चा, बिंदु P पर है, तो बिंदु P पर इसकी स्थिति क्या है, OP। तो वही लिखा माना कि घूमती क्षण की किसी क्षण स्थिति OP है, तथा यह इस स्थिति में dt समयांतराल बाद, अभी हमने कहा था कि समय dt में कितना, हमने मान लिया d theta कोण घूमती है, क्योंकि समयांतराल क्या है, अतिसूक्ष्म है, dt बहुत छोटा समय है, तो इसमें जो बच्चा कोण बनेगा, जो ये रोटेट करेगा, मतलब क्षण घूमेगी तो छोटू सा कोण घूमेगी, वो छोटू सा कोण क्या होगा, डी थीटा है। तो डी थीटा घूम कर घूमकर नई स्थिति कौन सी, क्यू प्राप्त करती है, क्यू यानी कि ओ क्यू अब इसकी स्थिति हो गई। तो बच्चा क्या कौन सी कोण घूमकर नई स्थिति से क्षण द्वारा घूमा गया क्षेत्रफल, तो वो घूमा गया क्षेत्रफल होगा कितना, तो हमने कहा अब बच्चा एक चीज सोचो, समयांतराल क्या है, छोटा है, यानी कि सूक्ष्म समयांतराल dt, इसमें कोण भी क्या घूमा है, छोटा कोण यानी कि छोटू कोण, जैसा आप कहना चाहो डी थीटा, तो जो क्षेत्रफल होगा वो भी बच्चा क्या होगा, छोटा होगा। तो हम क्या कहेंगे कि क्षण द्वारा घूमा गया जो क्षेत्रफल लाल होगा वो डी ए, डी ए बराबर क्या होगा, वक्रीय त्रिभुज ओ पी क्यू, क्योंकि ये इसने इतना एरिया स्वेप किया है, यानी कि इतने एरिया को कवर किया है, तो हम क्या कहेंगे, आप देखिए ये एक एरिया क्या बन रहा है, एक त्रिभुज बन रहा है, तो हम क्या कहेंगे कि घूमा गया क्षेत्रफल डी ए बराबर कितना होगा बच्चा, ये होगा वक्रीय त्रिभुज, क्या होगा, वक्रीय त्रिभुज, वक्रीय त्रिभुज ओ पी क्यू का क्षेत्रफल, ओ पी क्यू का क्षेत्रफल। अब डियर जैसा कि हम जानते हैं कि क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई। क्या होता है, एक बटा दो और गुणे बच्चा क्या होगा इसका, आधार, आधार गुणे डियर क्या रहेगा, आप देखेंगे आधार गुणे ऊंचाई। तो यहां से हम देखो क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि डी ए बराबर, आप देखेंगे एक बटा दो, एक बटा दो लाल क्या करो वैसे ही लिख लो, तो एक बटा दो गुणे आधार, तो इसका आधार देखो कितना है, ये यहां से यहां तक भुजा कितनी है ओ पी, तो हम क्या कहेंगे एक बटा दो गुणे ओ पी और गुणे ऊंचाई इसकी बच्चा देखो कितना है पी क्यू, क्या है पी क्यू। लेकिन हमें पता है, क्या पता है कि ये पी क्यू है क्या, पी क्यू बच्चा चाप है, क्या है चाप। तो जैसा कि हम जानते हैं कि कोण बराबर लाल क्या होता है, कोण बराबर होता है चाप बटा त्रिज्या, क्या होता है कोण बराबर चाप बटा त्रिज्या। तो अगर हम चाप निकालें तो देखो अब क्या करेंगे, इसको कैंची गुणा कराओ तो चाप इक्कन क्या बना बच्चा, चाप, चाप इक्कन चाप बराबर यहां से क्या बन जाएगा, आप देखेंगे कोण गुणे लाल क्या बन जाएगा त्रिज्या, कोण गुणे क्या बनेगा त्रिज्या। तो देखो इसने कितना कोण घूमा है, डी थीटा, छोटू सा कोण क्या घूमा है डी थीटा, तो ये हुआ डी थीटा और गुणे इधर से देखो ये बच्चा त्रिज्या इसकी कितनी है एल है, क्या है कैपिटल एल है, और चाप, चाप आप देखेंगे कितना है पी क्यू है, कितना है डियर पी क्यू। तो इस प्रकार हम क्या कहेंगे कि यहां पर आप देखिए यही आगे से बनेगा, इसके बाद में यही बनेगा, आप देखेंगे एक बटा दो क्या डियर बना, डी ए बराबर एक बटा दो भुजा ओ पी, तो ओ से पी की दूरी डियर कितना है, कैपिटल एल, क्या है आप देख रहे हैं कैपिटल एल, और उसके बाद में पी क्यू, तो कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या से हमने पी क्यू का मान बच्चा कितना निकाला है, डी थीटा गुणे एल, या कहो एल गुणे डी थीटा, आप जैसा कहना चाहो एल गुणे हमने कह दिया डी थीटा। तो आप देखेंगे यही यहां से बनेगा डी ए बराबर क्या बन गया एक बटा दो, और एल और एल की गुणा डियर क्या हो जाएगी एल स्क्वायर, और यहां से लाल मेरा क्या हो गया डी थीटा। हमने कहा ये समीकरण नंबर हमारा है एक, क्या है समीकरण नंबर एक। अब जाहिर सी बात है कि जब छड़ को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जा रहा है तो जब घुमाओगे तो घुमाने से क्या होगा, उसके फ्लक्स में क्या होगा, परिवर्तन होगा। क्या बच्चा, फ्लक्स में परिवर्तन। तो हमने वही लिखा है कि छड़ के घूमने से छड़ से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन दर, क्या चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन दर। तो चलो हम आपको समझा देते हैं। पहले बच्चा जैसा कि हम जानते हैं चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है, फाई बराबर आप जानते हैं क्या होता है बी ए, क्या डियर होता है बी ए, और चाहे चुंबकीय फ्लक्स को फाई बी से नोट कर दो। अब यहां से देखना, अगर हम क्या करें, यहां पर ये दर की बात कर रहा है डियर, किसकी बात कर रहा है, चुंबकीय फ्लक्स की दर की बात कर रहा है। तो जाहिर सी बात है जब ये दर की बात कर रहा है तो आप देखेंगे दर हम जानते हैं लाल क्या होता है, डी बाई क्या होता है डी टी। तो इसका मतलब इधर भी हम डी बाई डी टी से क्या देंगे गुणा, सीधे आप समझ लीजिए। और ये बी ए तो वैसे रखो, और इधर भी दर का बच्चा क्या करेंगे D A D by D T से डी बाई डी टी दर से क्या करेंगे मल्टीप्लाई। फिर आप देखें इसी को हम यह भी लिख सकते हैं, क्या ये लिख सकते हैं कि B गुणे D A by D T. तो हमने क्या कहा बच्चा, क्षण के घूमने से क्षण से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन दर। तो चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन दर बच्चा यहां से क्या बनेगा, D phi B by dear क्या बनेगा डी टी बराबर आप देखेंगे ये कितना हो जाएगा, ये आपका बन जाएगा बी ए, और उसके बाद में क्या बनेगा डी बाई डी टी, क्या बनेगा डी बाई डी टी। अब आप देखेंगे हम इसको यह भी कह सकते हैं, या आप ऐसा ना लिखना चाहो तो ऐसे लिख दो जैसे आप लिखना चाहो कि डी बाई डी टी और ब्रैकेट में ऐसे लिख दो बी ए, अगर वैसे आपको अच्छा ना लग रहा हो। अब बच्चा इसी को देखो, हम आगे से क्या कहेंगे, इसी को हम कहेंगे implies that D phi B बटा डी टी बराबर ये बन जाएगा आपका। देखिए हम B क्या करेंगे, क्योंकि एक समान चुंबकीय क्षेत्र है तो B तो कांस्टेंट, इसको बाहर ले लो, और इधर से हम क्या करेंगे डियर डी ए बाई क्या कर देंगे डी टी, क्या कर देंगे डी ए by D T. अब इसके बाद आप देखेंगे, जैसा कि हम जानते हैं, क्या हम जानते हैं कि फ्लक्स परिवर्तन की ऋणात्मक दर विद्युत वाहक बल के क्या होता है, बराबर होता है। क्या होता है, बराबर। लेकिन हम फ्लक्स परिवर्तन की ऋणात्मक दर में बच्चा परिमाण लेंगे। क्या लेंगे, परिमाण। तो क्या बनेगा, केवल परिमाण में माइनस गायब हो जाएगा, यानी कि D phi B by D T बराबर क्या होगा, विद्युत वाहक बल ई। तो यहां से चाहो आप लिख दीजिए। इसके बाद हम क्या डियर लिख देंगे इसी के सामने कि बट हम क्या जानते हैं कि D phi B by D T equal क्या होता है, विद्युत वाहक बल ई, क्योंकि हम इसका क्या ले रहे हैं, मैग्नीट्यूड ले रहे हैं, इसलिए माइनस साइन हमने क्या किया, नेग्लेक्ट कर दिया। तो आप देखेंगे डियर यही बनेगा। तो D phi B by D T की जगह हम क्या रख सकते हैं, ये तो हम कहेंगे विद्युत वाहक बल ई बराबर, अब देखिए यही आपका हो जाएगा, कितना चल रहा है, B D A by D T, कितना चल रहा है, बी गुणे, आप देखेंगे ये लिखा है D A by D T, क्या लिखा है, D A by D T. अब आप देखेंगे, आप चाहें तो ऐसे कर दीजिए सीधे सीधे। तो यहां से अब क्या बनेगा, हम लिख देंगे फ्रॉम इक्वेशन वन, क्या लिख देंगे, फ्रॉम इक्वेशन वन, क्या लिख देंगे, फ्रॉम इक्वेशन वन। तो समीकरण एक से आप देखिए डीए का मान हमें पता है, डीए का मान जो है लाल वो हमें पता है। तो एक काम करिए, यहां से अब हम क्या करेंगे, डीए का मान डाल देंगे। तो देखिए ये क्या बनेगा, इस कंडीशन में यही बनेगा आपका, ये बनेगा डी फाई, कितना नहीं, डी फाई नहीं, कितना हम लोग निकाल के लाए, ई निकाल के लाए। तो बच्चा ई बराबर बी तो आप वैसे ही रखो और समीकरण एक से डीए का मान डालो। तो समीकरण एक से हम क्या निकाले थे, एक बटा दो एल स्क्वायर और क्या निकाले थे, D theta, L square D theta, और यहां से डीए का मान डाल दिया। अब dt को क्या करो, डी थीटा के नीचे शिफ्ट कर दो। अब बट हमें पता है डी थीटा बाई क्या बच्चा, d D T, D theta by D T, यानी कि ये क्या है, कोणीय विस्थापन, और इधर क्या है, समय, तो कोणीय विस्थापन बटे समयांतराल। जैसा कि हम पहले से जानते हैं बच्चा क्या कि विस्थापन बटे समय क्या होता है, वेग। तो यहाँ पर कोणीय विस्थापन है तो ये कैसा बनेगा, कोणीय वेग। तो हम यहाँ लिख देंगे कि बट क्या d theta by D T बराबर क्या होता है बच्चा, कोणीय वेग ओमेगा होता है। क्या डियर होता है, कोणीय वेग ओमेगा। तो इसी को हम कहेंगे इसके बाद में कि ई बराबर एक बटे दो डियर वैसे ही लिख लो, एक बटा दो। अब d theta by D T हमने कहा ओमेगा होता है, तो ये क्या हो गया, ओमेगा। और फिर हमारा बी तो पहले से चल रहा है, बी को आप वैसे नोट कर लो। फिर क्या है, एल स्क्वायर, तो यहाँ पर एल स्क्वायर को भी आप क्या करिए, वैसा ही नोट कर दीजिए। तो बच्चा ये था कि अगर कोई क्षण कहाँ एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में कोणीय वेग ओमेगा से घूम रही है, तब कुंडली के सिरों के मध्य या कहो कुंडली के सिरों पर क्या मध्य ना कहो कुंडली के सिरों पर क्या उत्पन्न विद्युत वाहक बल एक बटे दो ओमेगा बी एल स्क्वायर, ये इसी का हमें डियर क्या करना था, निगमन करना था, या यूं कहो यही हमें प्रूफ करना था। अब आप सोच रहे होंगे कि ये एक लाइन कहाँ चली गई जो हमने थ्योरी की दिखा रखी है, तो अभी हम आपको बता देंगे कि प्रूफ को आप कैसे करेंगे। देखिए बच्चा, पहले आप ये सब लिख लाओगे, ये उठा लाओगे, इसको समीकरण एक बना लोगे और इधर से ये आप इतना ये दर वगैरह सब लिखते चले आओगे। और यहाँ पर आप चाहोगे तो अपना लिख लोगे क्या कि बट वही कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, सामने चाहो तो आप लिख देना और जैसा आपका मन करे, बट आपको ये सब लिखते आना है समीकरण एक। फिर फ्लक्स परिवर्तन की दर बना करके और ये ई बराबर यहाँ तक लिख देना है। और अगर इसको आपको थ्योरी में समाहित करना है तो क्या करना, D phi by D T equal D by D T B आया है, फिर D D phi by D phi B by D T equal B into D A by D T. अगर थ्योरी लगाना है तो अब क्या करना है तुम्हें, यहाँ पर अब ये बट नहीं लिखना है, फिर आगे से क्या लिखेंगे, क्षण में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान ये लिखेंगे। फिर यहाँ से दिखाएंगे D phi by D T यही बन जाएगा विद्युत वाहक बल ई बन जाएगा, और साइड में बट डाल के करके इस प्रकार कर देना। या बच्चा क्या करना, हमने कहा इसको यहीं से क्या करना, रोक देना, और जैसे हम करते आए ये लाइन हटा देना, ये पहले लिख लेना, ये सब कर लाना, इधर ये फिगर बना लेना, और फिर ये लिखते हुए ऐसे और फ्रॉम इक्वेशन वन से, और ये लिखते हुए सब, और ये क्या करना, प्रूफ कर देना। ठीक है बच्चा, तो, तो बच्चों हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।